आचार्य विनोद सैनी के द्वारा आज आपको 10 महाविद्या में से 10वीं महाविद्या मां बगलामुखी माता के शक्तिशाली एवं अचूक मंत्र के बारे में विशेष जानकारी दे रहे हैं। तो सुनिए, मां बगलामुखी का अचूक मंत्र है 36 अक्षरों का यह बगलामुखी मंत्र। शत्रुओं का नाश होगा, सभी मनोकामनाएं होंगी पूर्ण। तंत्र की सभी 10 विद्याओं 1 काली 2, तारा 3, षोडशी 4, भुवनेश्वरी 5, छिन्नमस्ता 6, त्रिपुर भैरवी 7, धूमावती 8, बगलामुखी 9, मातंगी 10। कमला में माता बगलामुखी को 10वीं विद्या माना गया है। ऐसी मान्यता है कि माता बगलामुखी की शक्तियों के सामने समस्त ब्रह्मांड की कोई भी शक्ति टिक नहीं सकती। इसलिए शत्रुओं पर विजय प्राप्ति, शत्रु भय से मुक्ति तथा प्रभावशाली वाक शक्ति की प्राप्ति के लिए मां बगलामुखी की साधना की जाती है। इस साधना में एक खास संख्या में बगलामुखी मंत्र के जाप का विधान है। सामान्य शत्रु बाधा दूर करने के लिए इस मंत्र का कम से कम 10,000 बार जाप करना करना चाहिए, लेकिन अगर कोई बहुत बड़ी शत्रु बाधा हो या शत्रुता में जीवन मरण का प्रश्न हो तो ऐसे में कम से कम 1 लाख बार इस मंत्र का जाप करने वाला कभी भी शत्रु से हारता नहीं। ऐसे व्यक्ति को हर प्रकार के वाद विवाद में विजय मिलती है और वह अपनी बातों को सही सिद्ध कर पाता है। 36 अक्षरों का अचूक बगलामुखी महामंत्र हल्री बगलामुखी सर्व दुष्टान आवाचन मुखन पदन स्तंभ है जिह्वा कीलय बुद्धि विनाशय हल्री स्वाहा हल्री बगलामुखी सर्व दुष्टान आवाचन मुखन पदन स्तंभ है जिह्वा कीलय बुद्धि विनाशय हल्री स्वाहा हल्री बगलामुखी सर्व दुष्टान आवाचन मुखन पदन स्तंभ है जिह्वा कीलय बुद्धि विनाशय हल्री स्वाहा। इस मंत्र को अचूक माना जाता है, इसलिए जो कोई भी इसकी जप संख्या में जाप कर इसकी सिद्धि करता है उस किसी प्रकार भी जीवन में आकस्मिक परेशानी और हार का सामना नहीं करना पड़ता। ऐसे व्यक्तियों के किए हुए हुए प्रयास कभी निष्फल नहीं, साथ ही उसकी हर मनोकामना पूर्ण होती है। लेकिन अलग अलग समस्याओं के लिए इसके अलग अलग मंत्र भी हैं। आगे जानिए क्या हैं वे। भयनाशक मंत्र ओम ह्लीं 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 बगले सर्व भयवन हन शत्रुनाशक ओम बगलामुखी दिव्य ह्लीं ह्रीं क्लीं शत्रुनाशन कुरु नजर उतारने का मंत्र ओम ह्लीं श्री ह्लीं पीताम्बरे तंत्र बाधाम नाशय नाशक प्रतियोगिता परीक्षा में सफलता पाने का मंत्र ओम ह्रीं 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 बगलामुखी दिव्य ह्लीं साफल्यवान देहि देहि स्वाहा। संतान रक्षा मंत्र ओम हन ह्लीं बगलामुखी दिवै कुमारन रक्ष रक्ष लंबी आयु का मंत्र ओम ह्लीं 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 ब्रह्म विद्या स्वरूपिणी स्वाहा। शक्ति वृद्धि मंत्र ओम हुं हा ह्लीं देवै शौर्य ओम सर्व सुरक्षा कवच मंत्र ओम हा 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 ह्लीं वज्र कवचाय हुम। विशेष मनोकामनाओं के लिए बगलामुखी मंत्रों के साथ हवन करने पर आपको इसका फल ज्यादा जल्दी मिलता है। कुछ विशेष मनोकामना की पूर्ति के लिए इस हवन में आप कुछ विशेष वस्तुओं का प्रयोग करें जो इस प्रकार हैं। डैश धन।
प्रसिद्धि तथा ऐश्वर्य प्राप्ति के लिए दूध में भिगोया हुआ तिल तथा चावल को हवन में डालें। डैश संतान प्राप्ति के लिए हवन में अनार और कनेर के पत्ते जरूर डालें। डैश रोगों से मुक्ति पाकर आरोग्य की प्राप्ति के लिए हवन में किसी भी प्रकार से कुम्हार से लाई हुई चाक की मिट्टी, अरंड की लकड़ी एक हाथ जितनी लंबी हो, अपनी सुविधा और इच्छानुसार शहद या चीनी में भुना चावल अवश्य प्रयोग करें। डैश पूर्व में शत्रु के प्रभाव से आज भी आपकी इमेज अगर नकारात्मक बनी हुई हो तो इस हवन में गुगुल और तिल का प्रयोग करें। पूर्व में अपने किसी बुरे कार्य के कारण सामाजिक सम्मान खोने की स्थिति में भी आपको यही करना चाहिए। डैश किसी को वशीकृत करना हो या किसी से अपनी बात मनवानी हो तो थोड़े से शहद में तिल मिलाएं, इसे हवन में डालें। इसकी जगह आप सरसों के दाने भी प्रयोग कर सकते हैं। डैश सभी प्रकार के शत्रुओं से मुक्त होने के लिए इसमें हरित ताल, नमक और हल्दी की गांठें डालें। सावधानी, इस मंत्र का जाप रात्रि में करें, संभव हो तो रात्रि 10 से 4 के बीच। इसके अलावा साधना के दौरान पीले वस्त्र धारण करें। साधना के दिनों में बाल ना कटवाएं, ब्रह्मचर्य का पालन करें और केवल एक समय ही भोजन करें। सात्विक भोजन करें तो और भी अच्छा है। अगर आपको हमारे द्वारा दी जा रही जानकारी पसंद आ रही हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय महामाई।
बगलामुखी सर्वदुष्टानां वाचं मुखं पदं स्तम्भाय जिह्वा किलै बुद्धिं विनाशाय हरिम्। ॐ स्वाहा। ॐ हरिं बगलामुखी सर्वदुष्टानां।